इन विषम परिस्थितियों में जिन सैनिकों ने युद्ध की दिशा को पलटा, उन सबको भी अगर आप सोचें कुछ पलों के लिए, लेफ्टिनेंट मनोज पांडे, उम्र ही क्या थी, 21-22 साल के ये लड़के, कैप्टन विक्रम बत्रा, ये सब हमारे परमवीर चक्र उस छोटी सी उम्र में देश के लिए प्राण न्यौछावर करने से पहले एक पल को भी नहीं सोचा होगा। इन पहाड़ियों से टक्कर लेने में, उसके ऊपर मजबूती से बैठे दुश्मन से टक्कर लेने में एक पल को नहीं सोचा होगा। राष्ट्र निर्माण दरअसल इसी सोच के साथ बनता है। रणक्षेत्र की रणनीति भारत के सैन्य नेतृत्व की ताकत है और युद्ध भूमि पर हमारी सबसे बड़ी शक्ति हमारे सैनिकों का जज्बा है। हथियारों के बल पर उस जज्बे को हरा पाना असंभव है। इस देश की मिट्टी ऐसे वीरों को उपजती है जो बलिदान की परंपरा को साथ लेकर युद्ध भूमि में उतरते हैं। निश्चित मृत्यु को आंखों के सामने देखकर भी जो वीर रत्ती भर विचलित नहीं हुआ, जिसने पहले से प्रण ले रखा था कि अगर खुद को साबित करने से पहले मृत्यु आ गई तो मौत को मार डालेगा, उस महायोद्धा ने रणक्षेत्र में मौत का ऐसा तांडव रचाया कि पाकिस्तान की सात पुश्तों के सपने में खौफ बनकर आता रहेगा।
एक बर्स्ट फायर आया उधर से, बंकर से पाकिस्तानियों का, सीधे 3 या 4 गोलियां इधर आई उनके स्कल पे। लेकिन गिरने से पहले मनोज पांडे की सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी और जो है लीडरशिप का वो देखिए, उसने कहा न छोड़नो, मतलब आदमी की जान जा रही है और लड़का फिर भी कह रहा है कि इनको मत छोड़ो। लड़के तो उन्होंने अपना खुकरी निकाला और उन्होंने चार्ज कर दिया और चौथा बंकर को भी कंप्लीट कर दिया।
क्योंकि पाकिस्तानी मंसूबों की खबर सेना के अधिकारियों तक पहुंचाना जरूरी था। 18 साल की छोटी सी उम्र में इस परमवीर ने युद्ध का रुख ही बदल दिया।
सबसे पहले जब वो मेरे पास आए तो मैंने देखा वो पूरे ब्लीड हो रहे थे। सबसे पहले जो मेरा अपना स्लीपिंग बैग था उसमें मैंने उनको रखा, थोड़ा उनको गर्म किया क्योंकि रात का वक्त था, टेम्परेचर बहुत डाउन था, हवा चल रही थी, और चाय हमने उसको पिलाई। उसके बाद उन्होंने मुझे पूरी इंफॉर्मेशन दी कि किस तरह से वहाँ पर दुश्मन है, उनके हथियार तकरीबन कहाँ कहाँ पर है।
हाथों में बंदूक लेकर दुश्मन को सामने खड़े होकर ललकारते हुए संजय कुमार का वो रूप करगिल में हमेशा वीरता का प्रतीक रहेगा। दुश्मन की कितनी गोलियां लग चुकी हैं ये ध्यान नहीं, लेकिन कितने दुश्मन और बचे हैं बस यही ध्यान रहा।
हम लोग तो 4 जवान थे वहाँ बचे हुए, लेकिन क्या था कि पीछे वाला पोस्ट भी तो हमने कैप्चर कर लिया था। लेज एरिया का जो पोस्ट था वहां से उन्होंने काउंटर अटैक कर दिया। तब तक हमारी डेल्टा कंपनी थी, अल्फा कंपनी थी, अपनी कंपनी थी, मेरी चार्ली कंपनी थी, तो काफी जवान वहां पे पहुंच गए और वहां से हम सभी ने दोबारा फायर खोल दिया।
हिंदुस्तान की मिट्टी में जन्म लेने वाले ऐसे सपूतों की कमी नहीं है। सेना की वर्दी धारण कर ली, मानो राष्ट्र का हर दायित्व धारण कर लिया। बुखार से तपता जिस्म कैप्टन विक्रम बत्रा के संकल्प के आड़े नहीं आया, क्योंकि मातृभूमि पर दुश्मन की मौजूदगी का आवेश ज्यादा तेज था।
एक बुलेट ऐसा लगा उनकी चेस्ट में लगा, फिर भी वो खड़े रहे और बैठ करके फायर कर रहे थे। और पाकिस्तान आर्मी ने वहां पर RPG-7 का फिर एक राउंड फायर किया, जिसका वो सेल उनको लगा और वो हमेशा के लिए वो गहरी नींद में सो गए।
जुलाई में भी इस ऊंचाई पर हवा चलती है तो ऐसा लगता है जैसे कि भेद देगी आपको, ठंडी हवाएं चल रही हैं। यहाँ तो फिर भी ऑक्सीजन है, लेकिन सोचिए कि केवल चढ़ाई नहीं चढ़ रहे थे उस समय हमारे सैनिक, बल्कि इस ऊंचाई पर असलहा, रसद, क्योंकि कई दिनों तक आप वहां पर आपको रहना है, लड़ाई लड़नी है, दुश्मन देख न ले ये भी आपको निर्धारित करना है। उस वजन के साथ नंगी चोटियों पर जहां ऑक्सीजन यानी सांस में भी मुश्किल है, वहां पर चढ़ते जाना, हथियारों के साथ मुकाबला करना उस दुश्मन से, सलाम है। करगिल की जंग में भारत ने अपने कई पराक्रमी सैनिकों को गंवाया।
करगिल की याद हमारे दिलों से कभी नहीं निकलेगी और निकलनी भी नहीं चाहिए। शौर्य की वो परंपरा हमारे अंदर जिंदा रहनी चाहिए। करगिल का युद्ध हमें ये भी याद दिलाता है कि पाकिस्तान से लगती सरहद पर हम एक पल को भी सुस्त नहीं पड़ सकते।
हमारे मेजॉरिटी पोस्ट बहुत ही ज़्यादा हाइट पे हैं, 17,000 से 18,000। ये 6 से 7 महीने के लिए विंटर कट ऑफ रहते हैं। इसके लिए कोई भी मूवमेंट पॉसिबल नहीं होती, इसलिए एक जवान को मेंटली और फिजिकली बहुत स्ट्रांग रहने की ज़रूरत है। इसके अलावा ऑपरेशनल विजय में जैसे हमारे सैनिकों ने बहुत ही बहादुरी और करेज से यहाँ पे लड़ाई लड़ी थी, वो हमारे सब सोल्जर्स के लिए एक इंस्पिरेशन के लिए एक्ट करता है।
पाकिस्तानियों ने पीछे हटते हुए अपने बंकरों में बम फिट कर दिए थे ताकि हिंदुस्तान के लिए आगे बढ़ पाना मुमकिन न हो। इतना ही नहीं, चढ़ाई के समूचे रास्ते में पाकिस्तान ने लैंडमाइन बिछा दिए थे। वो इतने पर नहीं रुका। पाकिस्तानियों ने युद्ध में शहीद भारतीय वीरों के शरीर से बम बांध दिए थे ताकि उन्हें वापस ले जाने की कोशिश में और हिंदुस्तानी जवानों की जान ले सके। फर्क देखिए, भारत ने खुद पर धोखे से हमला करने वाले कायरों को न सिर्फ इज्जत से वापस लौटने दिया, बल्कि उनके मृत सैनिकों के शरीर को पूरे सम्मान के साथ वापस लौटाया। पाकिस्तानी सिर्फ अपने अफसरों की बॉडीज वापस ले जाने आते थे, सैनिकों की सड़ने को छोड़ दिया करते थे, क्योंकि उनकी दलील थी कि ये लोग उनके हैं ही नहीं। भारतीय सेना का बड़प्पन यहां भी दिखा। उन्होंने सेना की सर्वोच्च परंपरा के अनुसार पाकिस्तानी सैनिकों के शरीर को सम्मान के साथ दफनाया। 26 जुलाई 1999 को ऑपरेशन विजय सफल घोषित कर दिया गया। जीत भारत की हुई।
हमारे जवानों ने बड़ी बहादुरी से दुश्मन का मुकाबला किया है, उसे पीछे धकेला है, विजय पाई है।
1999 के बाद हिंदुस्तान और पाकिस्तान के हुक्मरान कई दफा बदले। रिश्तों को लेकर दोनों देशों की समझ भी बदली, सोच भी बदली और आग्रह कभी बातचीत हुई, कभी बंद कर दी गई। रिश्तों की पुरानी गांठें सुलझी नहीं, नई उलझनें बढ़ती गई।
भारतीय सेना का शौर्य तो था ही, लेकिन साथ में एयर सपोर्ट भी था। भारतीय वायुसेना का रोल था। जो हमारे वायु सैनिक थे उन्होंने रिकॉनेसेंस जो इन सारे हिस्सों में, ऊंची पहाड़ियों में दुश्मन किस स्थिति में है, कितनी ताकत के साथ है, वो पता लगाने में उनकी बड़ी भूमिका रही। लेकिन ये जो MiG-21 आप देख रहे हैं, ये दरअसल गोल्डन एरो स्क्वाड्रन का हिस्सा रहा था। इसने पाकिस्तानी पोजीशंस को बर्बाद करने में बहुत अहम भूमिका निभाई थी। देखिए, ये बहुत ही एक तालमेल की बात होती है। आर्टिलरी यानी हमारा तोपखाना किस तरीके से दुश्मन के पोजीशंस को सॉफ्ट कर देता है और आपके जो पैदल सैनिक है वो वहां पर जाकर उस जगह पर फतेह हासिल करते हैं। उसी तरीके से एयरफोर्स जो आसमान से पूरी तरीके से बॉम्ब करके दुश्मन को नेस्तनाबूद करे और तब जो पैदल सैनिक है जाकर आगे उस इलाके पर कब्जा कर लें। तो सैनिक जो हमारे हैं, इन्फेंट्री जो है, उसके अलग अलग मुहिम अलग अलग चोटियों पर चल रहे थे। आस्था का सर्वोच्च स्थल ये अमर जवान ज्योति जो लगातार प्रज्वलित है, लहराता हुआ तिरंगा जिसके लिए यहाँ पर हर एक व्यक्ति जब ये कहता है ना कि हमारे सैनिकों की सांसों से ये तिरंगा लहराता है, तो बहुत भावुक पल हो जाता है। और ये जगह बहुत भावनात्मक रूप से इसीलिए अहम है क्योंकि सोचिए, यही वो चोटियां थी जहां पर लड़ाइयां चल रही थी। आप पीछे टाइगर हिल देख सकते हैं, यहां से सीधे आपको नजर आ जाएगा। इन सभी चोटियों पर हमारे सैनिक युद्ध लड़ रहे थे उस समय, एक ऐसा युद्ध जो हमारे पड़ोसी की साजिश की वजह से हमारे ऊपर थोपा गया था, लेकिन एक ऐसा युद्ध जिसके अंजाम ने बता दिया कि कोई भी साजिश कर लो, हिंदुस्तान के पराक्रम के आगे टिक ही नहीं सकते। युद्ध का परिणाम केवल जय और पराजय नहीं होता है, युद्ध का परिणाम पराक्रम से होता है। तिरंगे की शान और भारत माता की आन के आगे हमारे देश का कोई सिपाही अपनी जान की तनिक भी परवाह नहीं करता। 26 जुलाई 1999 को भारत की जीत के साथ ही ऑपरेशन विजय को सफल घोषित कर दिया गया। रणभूमि में तैनात हर एक वीर ने शौर्य की अनमोल विरासत हर देशवासी के लिए छोड़ी। उस साल पाकिस्तानी सेना ने केवल द्रास सेक्टर नहीं बल्कि करगिल के पास काकसर, बटालिक सेक्टर, चोरबाटला सेक्टर और सियाचिन के दक्षिण में तुर्तुक में बंकरों और पोस्ट पर कब्जा कर लिया था।
पर भारतीय सेना ने अपना विजय अभियान प्रारंभ किया तो दुश्मन को अपनी हर चोटी से बेदखल किया।
मैं उन शहीदों को नमन करता हूं जिन्होंने कारगिल में मातृभूमि की रक्षा के लिए अपना सर्वोच्च बलिदान दिया। कारगिल में हमने केवल युद्ध नहीं जीता था, हमने सत्य, संयम और सामर्थ्य का अद्भुत परिचय दिया था।
करगिल की विजय ने बहुत कुछ बदला। सरहद पर हमारी तैनाती से लेकर विश्व में हमारे रुतबे तक। भारतीय सेना कठिन से कठिन इलाकों में, मुश्किल से मुश्किल मौसम में भी तैनात रहती है। पाकिस्तान करारी हार के बाद फिर युद्ध छेड़ने की कभी हिम्मत नहीं कर पाया।